दोस्तों, आज एक Micro cap IT company के बारे में चर्चा करेंगे। हमारे चैनल पे तीसरी बार इस कंपनी के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। छोटी सी कंपनी है, ER&D सेगमेंट में काम करने वाली, अपने सेगमेंट की बहुत ही पुरानी कंपनी है। ऑलरेडी इस कंपनी ने मल्टी बैगर रिटर्न पिछले तीन सालों में बना के दिया है और अभी भी हमें ये कंपनी आने वाले तीन से पाँच सालों के लिए अच्छी लगती है। तो आज के वीडियो में इस कंपनी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, कंपनी के बिजनेस, अलग-अलग बिजनेस सेगमेंट के बारे में चर्चा करेंगे और आने वाले समय के अंदर कंपनी के लिए कहां-कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में वीडियो के अंत में चर्चा करेंगे। तो मैं अनुरोध करना चाहूँगा आप सभी से, इस वीडियो को पूरा देखिए, बिजनेस को समझने की कोशिश कीजिए और उसके बाद ही अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से आप अपना निवेश कीजिएगा। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आपके स्क्रीन पे एक Disclaimer आ रहा है, अनुरोध रहेगा ये Disclaimer आप पढ़ लीजिए। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ हम आपके इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए बना रहे हैं। किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आपको अपना रिस्क प्रोफाइल समझना है और अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लेके ही आपको अपना निवेश करना है। दोस्तों हमारी कंपनी के बारे में हम चर्चा करें उससे पहले आपको हम बताना चाहेंगे, अब आप हमारे साथ one to one video call book कर सकते हैं और आपके portfolio को ऑप्टिमाइज करने में हम आपको सहायता कर सकते हैं। आपको क्या करना है, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, वहां पे जाके आपको अपना सूटेबल स्लॉट बुक करना है। उसके बाद आपको अपना portfolio हमें ईमेल करना है और जब आपका स्लॉट आएगा तब हम आपके portfolio पे डिस्कशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो के ख़त्म होते ही हमारा मीट प्रो का लिंक ज़रूर आप चेक कीजिएगा। सबसे पहले आज की जो हमारी कंपनी है उसके शेयर के बारे में चर्चा करते हैं। तेरह सौ करोड़ के साइज की छोटी सी Micro cap कंपनी है, छह सौ नौ रुपये शेयर का करंट भाव है। वैल्यूएशन करंटली सिक्सटी फोर का पी है, बट कंपनी अच्छा ग्रोथ भी दिखा रही है, तो आगे जाके वैल्यूएशन भी कंफर्टेबल हो जाएगा। प्रमोटर के पास फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास हिस्सेदारी है। दोस्तों टोटल इस कंपनी में बारह हज़ार एक सौ तैंतीस यूनिक शेयर होल्डर हैं, टू पॉइंट टू करोड़ शेयर ये शेयर होल्डर होल्ड करते हैं। तो अभी भी इतने ज़्यादा शेयर होल्डर इस कंपनी में नहीं है, तो अभी भी ये कंपनी अननोन कंपनी ही है। और हमने कई बार चर्चा की है हमारे चैनल पे कि अननोन कंपनियां जब नॉन बनती है तो उसमें बड़ी वेल्थ बनती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में जिस कंपनी के बारे में चर्चा कर रहे हैं, कई सारे लोग ऑलरेडी गेस कर चुके होंगे, इस कंपनी का नाम है ऑनवर्ड टेक्नोलॉजी। जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो जानते हैं ऑनवर्ड टेक्नोलॉजी को हम पिछले तीन सालों से रिकमेंड करते आ रहे हैं। सबसे पहले कोविड के समय पे हमने कोविड के बाद ये कंपनी रिकमेंड की थी, तब सौ करोड़ का मार्केट कैप हुआ करता था, कोई जानता भी नहीं था उस कंपनी के बारे में। वहाँ से सौ करोड़ की कंपनी आज तेरह सौ करोड़, मतलब कि तकरीबन बारह गुना हो चुकी है।
पिछले साल हमने तकरीबन साढ़े तीन सौ के भाव पे रिकमेंड किया था, वहाँ से भी शेयर ऑलमोस्ट डबल हो चुका है और अभी भी हमें इस भाव पे भी ऑनवर्ड टेक्नोलॉजी अच्छी लगती है। दोस्तों ये कंपनी ER&D सेगमेंट में काम करती है, इसके अलावा डिजिटल ट्रांसमिशन में काम करती है और आईटी सर्विस भी कंपनी ऑफर करती है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, ग्लोबली जो 2000 बड़ी फॉर्च्यून कंपनियां हैं, बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं ग्लोबली, उसमें ये कंपनी कई सारे क्लाइंट रखती है। दोस्तों विश्व की टॉप 11 जो ऑटो कंपनियां हैं उसमें से 8 कंपनियां ऑनवर्ड के क्लाइंट है। विश्व के जो टॉप 10 इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट बनाने वाले मैन्युफैक्चर है उसमें से 5 इस कंपनी के क्लाइंट है। तो कंपनी कई बड़े-बड़े ग्लोबल क्लाइंट रखती है। दोस्तों कुछ बड़े क्लाइंट के बारे में चर्चा करें तो उसमें क्यूमिन्स, जेसीबी, रोल्स रॉय, इसके अलावा सेंट गोबेन, डायमलर, जीई, फोर्ड, वाटेक जैसे बड़े-बड़े क्लाइंट के नाम आते हैं। 13 ऑफिस है कंपनी के 6 कंट्री के अंदर, 5 ऑफशोर कंपनी के डेवलपमेंट सेंटर भी है। तो कंपनी के पास अच्छा खासा बिजनेस एक्सपीरियंस है, प्रमोटर भी इस इंडस्ट्री के जाने माने वेटरन है, उसका फायदा भी कंपनी को मिलता है और कई सारे क्लाइंट के साथ ये कंपनी पिछले कई सालों से काम करती आ रही है। कंपनी करंटली 4 मेजर सर्विस लाइन में काम करती है। पहला है मैकेनिकल इंजीनियरिंग सर्विस, दूसरा है कंपनी का एम्बेडेड एंड इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज, तीसरा है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और चौथा है आईटी सर्विस। इसके अंदर कंपनी कई प्रकार के सब सर्विस अपने क्लाइंट को ऑफर करती है और कंपनी धीरे धीरे जो उनका पुराना लेगेसी बिजनेस था उसको हाई मार्जिन बिजनेस की तरफ लेके जा रही है। डिजिटल ER&D यहाँ पे कंपनी का ज़्यादा फोकस है, जहाँ पे कंपनी को बेटर मार्जिन भी मिलता है और आगे भी कंपनी यहाँ पे ही फोकस करती रहेगी। 3 मेजर वर्टिकल है ऑनवर्ड के, जिसमें अगर आप देखें कंपनी इसमें इंडस्ट्रियल हैवी इक्विपमेंट सेगमेंट में काम करती है। यहाँ पे जो आपके माइन की कंपनियां हैं और हैवी इंजीनियरिंग कंपनियां हैं वो इनके क्लाइंट है। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन और अगर आप देखें मोबिलिटी, यहाँ पे कंपनी रेलवे सेगमेंट और ऑटो सेगमेंट में कई बड़े बड़े क्लाइंट रखती है। और आखिर में हेल्थ केयर और मेडिकल सेगमेंट में कंपनी अगर आप देखें तो मेडिकल डिवाइसेस और फार्मा सेगमेंट में कई सारे कंपनियों को कैटर करती है। और ये 3 वर्टिकल में कंपनी कई सारे अलग अलग जो ग्लोबल प्लेयर है उनको कंपनी अपना सर्विस ऑफर करती है। और हमने ऑलरेडी चर्चा की कई बड़े बड़े क्लाइंट कंपनी रखती है और आगे भी अगर आप देखें कंपनी के लिए इस सेगमेंट में बड़ी अपॉर्चुनिटी बनी रहेगी। दोस्तों नैसकॉम जो इंडिया का आईटी का बड़ा फोरम है उसका रिसेंटली रिपोर्ट आया, उसके हिसाब से नैसकॉम के हिसाब से ग्लोबली जो ER&D स्पेंडिंग है वो 2025 तक 1 ट्रिलियन यूएस तक पहुंच जाएगी। तो ये ER&D का मार्केट है वो बहुत ही बड़ा मार्केट है। दोस्तों जब आप निवेश करते हैं तो आपको आईटी में ये भी देखना है वो कंपनी कहाँ पे काम करती है। कई सारी बड़ी बड़ी लार्ज कैप कंपनियां हैं, बट दोस्तों वो सर्विस ओरिएंटेड कंपनियां हैं। आपको छोटी नीश एरिया में काम करने वाली कंपनियों में ही फोकस करना है। ER&D में काम करने वाली, ऑटो EV सेगमेंट में फोकस करने वाली कंपनी पर आप फोकस करेंगे तो वही कंपनियां आगे जाके फास्टर ग्रोथ दिखाएगी और जिसमें ग्रोथ आएगी वही कंपनियों को मार्केट वैल्यूएशन भी देगा।
तो ये एक ऐसी कंपनी है जिसमें आगे भी बड़ी ग्रोथ बरकरार रख सकती है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस कंपनी में निवेश करने के क्या क्या रैशनल बनते हैं। तो कंपनी धीरे धीरे वर्टिकल एक्सपांशन कर रही है, कंपनी के नए नए वर्टिकल अपने बिजनेस में ऐड करती जा रही है। टॉप 25 जो बड़े स्पेंडिंग करने वाले कस्टमर है उन पर कंपनी का ज़्यादा फोकस है। और रिसेंटली एफ वाई ट्वेंटी थ्री में 15 ऐसे कंपनी के पास क्लाइंट है जिनका बिलिंग रेवेन्यू अगर आप देखें 1 मिलियन यूएसडी से ऊपर का है। तो कंपनी टॉप क्लाइंट का वॉलेट शेयर भी धीरे धीरे इंक्रीज करती जा रही है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री में कंपनी का रेवेन्यू 43% से बढ़ा है, तो कंपनी का टॉप लाइन भी इंप्रूव हो रहा है और मार्जिन इंप्रूव होगा तो इवेंचुअली बॉटम लाइन में भी बड़ा इंप्रूवमेंट आएगा। कंपनी धीरे धीरे लो मार्जिन लेगेसी बिजनेस से अब हाई मार्जिन बिजनेस की तरफ अपने बिजनेस को डाइवर्ट कर रही है, तो वहां पे कंपनी का मार्जिन भी आगे जाके और भी इंप्रूव हो सकता है। दोस्तों इसके अलावा कंपनी के जो प्रमोटर हैं हरीश मेहता, जो कंपनी के अगर आप देखें फाउंडर है, वो नैसकॉम जो आईटी का सबसे बड़ा फोरम है उसके भी फाउंडिंग मेंबर हैं और एक आईटी वेटरन इनको माना जाता है। तो एक बड़ा एक्सपीरियंस हरीश मेहता लेके आते हैं और अब कंपनी की कमान इनके बेटे जिगर मेहता के पास है, वो भी इंडस्ट्री का बेहतरीन एक्सपीरियंस भी रखते हैं और नई सोच भी रखते हैं। तो एक बेहतरीन मैनेजमेंट इस कंपनी को ड्राइव कर रहा है। कंपनी की बैलेंस शीट भी अब डेट फ्री हो चुकी है, तो यहाँ से आगे जाके कंपनी में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी और भी बन सकती है। दोस्तों कंपनी आगे जाके जो फास्ट ग्रोइंग आईटी सेगमेंट है वहां पे भी अपनी कैपेबिलिटी डेवलप कर रही है। AI, machine learning, IoT, data science, smart factory, digital twins और अगर आप देखें दूसरे कई सारे सेगमेंट में कंपनी फोकस कर रही है। और यहाँ पे कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है ये सारे जो फास्ट ग्रोइंग नीश एरिया है वहाँ से 2026 तक कंपनी 100 यूएसडी मिलियन का रेवेन्यू अचीव कर पाएगी। तो ये एक बड़ा अगर आप देखें कंपनी यहाँ पे टारगेट करी है। आगे जाके कंपनी इन सारे वर्टिकल में अपनी कैपेबिलिटी और भी बिल्ड करेगी और यहाँ पे कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट अक्वायर करने की कोशिश भी करेगी। तो कंपनी अपने सर्विस को भी एक्सपांड कर रही है और आगे जाके यहाँ पे कंपनी के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। वैल्यूएशन करंटली आपको एक्सपेंसिव लगेगा, पर शेयर ब्लू स्काई जोन में चल रहा है, कोई भी रजिस्ट्रेशन है नहीं, तो कहाँ पे रुकेगा कहना मुश्किल है। तो इस कंपनी में आप धीरे धीरे निवेश करें। दोस्तों यहाँ पे आप शॉर्ट टर्म में कोई टारगेट लेके ना चले तो बेटर रहेगा। इस कंपनी को आप 3 से 5 साल के व्यू पॉइंट से रखेंगे तो आप इस कंपनी में निवेश कर पाएंगे। इस लेवल पे निवेश करें, मे बी मार्केट करेक्शन में कुछ न्यूज़ आए, कुछ हो, कभी रिजल्ट खराब आ जाए, नीचे मिले तो वहाँ पे भी निवेश करें, बट लॉन्ग टर्म विजन के साथ निवेश करेंगे, 5 साल तक बने रहेंगे तो यहाँ से ये ऑनवर्ड टेक्नोलॉजी तो 1300 करोड़ के साइज की कंपनी है, 5000 करोड़ का मार्केट कैप, 6000 करोड़ का मार्केट कैप या 10000 करोड़ का मार्केट कैप भी अचीव कर सकती है। तो इस कंपनी को वॉच लिस्ट में ज़रूर रखिएगा और मौका मिलने पर इस कंपनी में आप धीरे धीरे अपना निवेश कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की हमारी बहुत ही बेहतरीन आईटी कंपनी onward technology.
आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में अपने कमेंट हमें ज़रूर बताइए। इस वीडियो को और आपके इस investmentmantra चैनल को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, परिवारजनों के साथ। चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और मीट प्रो के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, तो वहाँ पर जाके आप अपना स्लॉट भी बुक कर सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, जय महाकाल।